तो friends, आज मैं आप लोगों के साथ में share करने वाली हूं, इस पिन से जुड़े । आइडियाश आप सभी के साथ में share करने वाली हूं. ये पिन केवल हमारे कपड़ों के सुखाने के कUI ही काम नहीं आते हैं बलकि इन पिनों के द्वारा ते हैं हम ऐसे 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 कमाल के माल कर सकते हैं तो दोचार आइडियाज टिफ्स आप सभी के साथ में सेयर करती हूं मैं पिंस का जो पहला आइडिया है वो है फोन को लेकर की आने की मोबाइल फोन को और हम लोग कई बार किचन में काम करते हुए है बचों को पढ़ाते वक्त या बचों को खुद ही पढ़ते ही समय मोबाइल रखने की ज़रुद पढ़ जाती है और इस टेंड हमारे पास में नहीं होता है तो उनको हमकी इस तरीके से मोबाइल को रख सकते हैं देखी इस तरीके से हमें पिन लगाना है दोनों से रूपर और बहुत ही असानी के साथ में ये इस तरीके से खड़ा हो जाता है आप टेबिल पर और अपने इस टूल पर ये स्लिप पर कहीं पर भी आराम से आप इसको लगा करके वीडियो आज कर सकते हैं पढ़ सकते हैं तो चाहे आप इसको ऐसे सीधा करके करिए या जैसे भी आप मोबाइल यूज करना चाहें उस तरीके से फुल स्क्रीन में हाफ स्क्रीन में आप इसको देख सकते हैं कमाल का एडिया कैसा लगा आप सभी को कमेंट करके जरूर बताईएगा तो ब्रेस के लिए हमारे ये जो पिन है ये किस तरीके से उपयोगी हो सकते हैं तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों के साथ में एक बात सेयर करना चाहूंगी कि जैसे हम लोग ये ब्रेस करके वास रू दूप में इनको सुखाना ही सुखाना चाहिए ताकि इनके जंप्स मर जाएं तो कड़ी दूप में सुखाने के लिए अगर हम ऐसे ही रखते हैं तो धूल मिटी वगेरे इसमें जाएगी इस तरीके से तो ये तुमें आप लोगों के साथ में वीडियो शेयर कर रही हूं तो मैं घर पर फ्लोर पर बना रही हूं लेकिन आपको धूप में इनको कैसे सुखाना है कैसे इनका इस्टेंड बनाना है तो चलिए आप लोगों के साथ में सेयर करती ही से क्या आइडिया है इसका उसके लिए हमें करना क्या है अपना ब्रस लेना है और इसके साथ ही हमें इस तरीके से फसा लेना है इस तरीके से और हमें धूप में इस तरीके से रख देना इस तरीके से और ये बड़े ही आराम से टिक जाते हैं इस तरीके से और बड़े ही अच्छे से ये सूख भी जाएंगे इनके अंदर के जो भी जमस हैं वो खतम हो जाएंगे या आप अगर जरूरत है ये बहुत सारे पिन्स खरीदने की एक बार आप खरीद लेंगे और हमें साब के बहुत ही काम आने वाले ये पिन्स होते हैं वैसे तो आपँर भार हैं पतंजली टूथपेश जाथा इस्तेमाल होता है मगर कई बार होता है, जैसे हम लोग सफर में जाते हैं कहीं घूमने जाते हैं तो ऐसे छोटी-छोटी से ले लेते हैं नहीं पर इस तरीके से ले लेते हैं तो यह मेरे पास पढ़ा हुआ कि इस ते आजना ही इस तरीके से आप सभी को पता है अब ये पूरा यहां पर आ चुका है अब हमें के आज़ना क्या है अगर हमारा बड़ा पश्राख carbon से लगा लेंगे अगर सिंगल है तो हम ये इसको तो ये भी आइडिया बहुत ही यूस्फुल है और आप लोगों को कौन सा आइडिया बहुत अच्छा रहा कमेंट करके जरूर बताईएगा अगला टिफ्स हमारा है जैसे हम लोग कोई ठोड़ी सी बची हुई चीज को ऐसे ही डालभी देते हैं तो ये यहांसे फैल भी सकता है या हम भी से कट करते हैं तो उससे भी पैल सकता है तो हमें करना क्या है कि इस तरीके से इसको fold कर लेना है और fold करने के बाद में यही जो हमारे pin है आप चाहे तो एक side से या दोनो side से इस तरीके से इसको pack करके आप लोग रख सकते हैं और दोबारा इसका फिर विस्तेमाल कर सकते हैं या अगर आप एक ही लगाना चाहें, तो इस तरीके से आप एक ही फिल लगा सकते हैं, तो ये बिल्कुल भी फैलेंगे नहीं, आप इनको कैसे भी डाल दीजीए, बिल्कुल भी नहीं फैलेंगे इस तरीके से, तो ये भी हमारे कीचन में बहुत ही काम आने वाला आइडिया ह और बस हमें ये पिन्स अपने घर में बहुत सारे लाके रखने हैं ताकि इनका हम अच्छे तरीके से उपयोग कर सके अगला जो पिन्स का आइडिया है मेरा वो है हैंगर के साथ में आप चाहे मैटल का ले लिजिए प्लास्टिक का ले लिजिए आप कैसा भी ले सकते हैं शा अपने कपड़ों को अपने कपड़ों को अर्गनाइज भी कर सकते हैं तो चलिए फटा-फट से देख लेते हैं कि इसको हम किस तरीके से इसके साथ में कैसे हम अपना ट्रिक्स यूज कर रहे हैं हमारे सारे पिंस में ही इस तरीके से हॉल होता है तो आप चाहें तो जल्दी के लिए आप बड़ी वाली सुई का इस्तिमाल भी कर सकते हैं और इस तरीके से जो ये धागा है आप मोटा उन धागा लेंगे तो ही ज्यादा अच्छा रहेगा इसके लिए हमें इस तरीके से कि यहां से हम कट कर लेते हैं और इसके बाद में हमें करना क्या है कि इसको हमें इसमें बांदेना है यह जो हमारा हेंगर है इसमें हमें इसको अच्छे तरीके से बांदेना है आप इसको कितना लटका के बांदेंगे या आप इसको थोड़ा सटा के बांदेंगे जैसे भी आ तो ये देखिए हमने ये चार पिन लगाए हैं आप लोगों को दिखाने की वज़े से आप और इससे कम जादा भी कर सकते हैं तो ये इस तरीके से हमने हैंगर में पिन लगा लिए हैं तो अब हमें करना क्या है चलिए देखते हैं तो ये देखिए हमें आप लोगों को अपनी कबर्ड में टांग करके दिखा रही हूँ तो ये हमने मास्क टांगा है, सौक्स है, हैंकी है ये दूसरा मास्क है और मैंने आप लोगों को दिखाने की वज़ेस इसमें क्यवल चार ही पिन लगाए थे आप चाहें तो इसमें और पिल लगा करके और इसका बहुत ज़्यादा इसतेमाल आप सभी गर सकते हैं, और इसको आप कबड में ही नहीं, ऐसे हिए आप निकालके ले जाएए धूप में रस्ती में टांगेए, और ऐसे छोटे-छोटे कपडों को आप इसमें टांग सकते हैं, और आसानी के साथ में ज नीचे स्पेस कम है, जैसे कपड़े हुए हैं, तो इसमें कम से कम दो-तीन तो आप इसमें लगा ही सकते हैं और इसके बीच में जो सांस होती हैं, हवा अच्छी तरीके से पास होगी, और कपड़े भी बहुत तरीके से सूख जाएंगे तो ये जो हमारा है कि ये दोनों में काम आने माला है यानि कि कपड़े सुखाने के भी और अलमीरा में कपड़े और्गिनाइज करने के भी